नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi और एक और वीडियो में आपका स्वागत है। ये चैप्टर नंबर 40 है Laxmikanth का, पार्ट 6 बात कर रहे हैं हमारे संविधान की Union Territories and special areas. यहाँ पे हम लोग Union Territories के बारे में बात करेंगे। Union Territories का जो चैप्टर है इसको मैं दो वीडियोस में आपके सामने कंप्लीट कर दूंगा। तो यहाँ पे क्या क्या है कि भैया इंट्रोडक्शन टू Union Territories, कब क्रिएट हुई Union Territories, Union Territories का एडमिनिस्ट्रेशन होता कैसे है, यहाँ पे दिल्ली से रिलेटेड क्या स्पेशल प्रोविजंस और एडवाइजरी कमिटीज। देखिए ये दो वीडियोस में कवर होंगे, एक वीडियो में इतने सारे टॉपिक्स मैं आपको सारे नहीं समझा सकता। तो भैया under article 1 of the constitution, article 1 हमारे संविधान का ये बताता है कि जो इंडिया की टेरिटरी है ना, इसमें तीन प्रकार की टेरिटरी आती हैं। एक है टेरिटरी ऑफ द स्टेट, एक है Union Territories और तीसरा है territory that may be acquired by the government of India at any time. यानी कि स्टेट्स की टेरिटरी, Union Territories और territories that may be acquired by the government of India at any time. State की टेरिटरीज तो आपको पता ही है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, इनकी अपनी टेरिटरीज हैं। Union Territories भी आपको पता है। इस वीडियो में हम लोग Union Territories के बारे में बात करेंगे और वो टेरिटरीज जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया किसी समय पे एक्वायर कर सके। जैसे फॉर एग्जाम्पल 1975 के लगभग सिक्किम, जो कि उस समय देश का पार्ट नहीं था, उसको इंडिया ने एक्वायर किया था। तो ये तीन प्रकार की टेरिटरीज है। तो कल की डेट में मान लीजिए ऐसी कोई टेरिटरी जो अभी के लिए इंडिया के कंट्रोल में नहीं है, उसको इंडिया लेना चाहे या वो टेरिटरी खुद बोले कि भाई हम इंडिया में शामिल होना चाह रहे हैं, तो वो एक्वायर्ड टेरिटरी की तरह पहले इंडिया में आएगी, बाद में उसको Union टेरिटरी बनाया जा सकता है या टेरिटरी किसी स्टेट की टेरिटरी बनाया जा सकता है। अभी के लिए कितने स्टेट्स हैं? तो देखिए Laxmikanth में जो इन्फॉर्मेशन दे रखी है गलत है, 29 स्टेट्स और 7 Union Territories नहीं है अभी के लिए। देखिए 28 स्टेट्स हैं, जम्मू एंड कश्मीर अब एक स्टेट नहीं रहा है तो 29 की बजाय केवल 28 स्टेट्स बचे। बचा ये 7 Union Territories की बात की जाए तो अभी के लिए 8 Union Territories है। पहले 7 थी, जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख Union टेरिटरी बनी तो कितनी Union टेरिटरी हो गई, 9 Union Territories हो गई। और दमन एंड दीव, दादरा नगर हवेली को एक Union टेरिटरी बना दिया गया तो टोटल 8 Union Territories. तो अभी के लिए 28 स्टेट्स और 8 Union Territories, ठीक है, ये याद रखिएगा। जो स्टेट्स हैं वो फेडरल सिस्टम के मेंबर है। फेडरल सिस्टम का मतलब क्या होता है दोस्तों? फेडरल सिस्टम का मतलब होता है कि जो कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स हैं, जैसे कि जो स्टेट्स हैं, वो सेंटर के साथ पावर शेयर कर रहे हैं। तो स्टेट लिस्ट के अंदर जो भी सब्जेक्ट्स लिखे हैं उसके ऊपर नियम कानून बनाएगा राज्य की सरकार बनाएगी, केंद्र की सरकार नहीं बना सकती। तो फेडरल सिस्टम का पार्ट है हमारे स्टेट्स और वो सेंटर के साथ पावर को मतलब शेयर करते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन है पावर का, सेंटर के पास अपनी ताकत है, स्टेट के पास अपनी ताकत है। लेकिन Union Territories वो टेरिटरीज हैं दोस्तों जो डायरेक्ट कंट्रोल और एडमिनिस्ट्रेशन के हैं अंदर किसके, सेंट्रल गवर्नमेंट के।
तो मतलब कि जो UNION TERRITORIES है ना, स्टेट गवर्नमेंट का जो लिस्ट होती है ना, स्टेट लिस्ट होती है, स्टेट लिस्ट के ऊपर क्या ये UNION TERRITORIES की सरकारें नियम कानून बना सकती हैं? देखिए जहां पे लेजिस्लेचर है वहां पे नियम कानून बन सकते हैं। अभी वो मैं बताता हूं कि कैसे होता है। इन UNION TERRITORIES को सेंट्रली एडमिनिस्ट्रेटेड टेरिटरीज भी कहा जाता है कि यानी इन UNION TERRITORIES में देखिए केंद्र सरकार की ही चलती है। राज्यों में, राज्यों के पास तो अपने खुद की ताकत है, क्योंकि देखिए सिंपल लॉजिक है, स्टेट में जो सरकार है उसको किसने चुना है? उस स्टेट के लोगों ने चुना है, तो ऑब्वियस सी बात है उस स्टेट के पास ताकत होगी। क्या UNION TERRITORY की सरकार को लोगों ने चुना है? तो भाई कहीं ना कहीं पुडुचेरी में, दिल्ली में और अब जम्मू एंड कश्मीर में लोग चुनेंगे अपनी सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली, स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली, तो कहीं ना कहीं वो कुछ हद तक नियम कानून बनाएगी। लेकिन जहां पे लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं है, for example union territory of Ladakh, या फिर आप बात कर लीजिए union territory of Puducherry, sorry Puducherry नहीं, मैं गलत बोल गया, union territory of Andaman and Nicobar islands. अभी यहां पे कोई इलेक्टेड सरकार नहीं है, तो यहां पे ऑब्वियस सी बात है नियम कानून कौन बनाएगा? वो लोग बनाएंगे जिनको सेंटर ने अपॉइंट किया है, और वो एडमिनिस्ट्रेटर भी हो सकता है, वो लेफ्टिनेंट गवर्नर भी हो सकता है, वो कौन है उसके बारे में भी अभी बात करते हैं। तो यहां पे एक्चुअली में हो क्या रहा है, आपको UNION TERRITORY का कंसेप्ट समझाने की बात की जा रही है। और कहीं ना कहीं ये जो UNION TERRITORIES है ना, they are basically a conspicuous departure from federalism in India. Federalism का मतलब क्या होता है कि भाई केंद्र की सरकार राज्य की सरकारों के साथ ताकत शेयर कर रही है, लेकिन सेंट्रली एडमिनिस्ट्रेटेड टेरिटरीज जिनको आप UNION TERRITORY बोलते हो वो ताकत नहीं शेयर कर रही है सेंटर के साथ। तो फेडरलिज्म के कंसेप्ट के अगेंस्ट है ये सेंट्रली एडमिनिस्ट्रेटेड टेरिटरीज यानी कि UNION TERRITORY। ठीक है, चलिए एक बात हो गई। अब बात करते हैं कि क्रिएशन कैसे हुआ UNION TERRITORIES का। तो भैया सबसे पहले तो ब्रिटिश रूल के दौरान 1874 में एक एंटिटी बनाई गई जिसका नाम था शेड्यूल्ड डिस्ट्रिक्ट। ये मैं कोई आपको रॉकेट साइंस नहीं पढ़ा रहा हूं, ये लक्ष्मीकांत में भी लिखा हुआ है, आप वहां पे भी पढ़ सकते हो। बाद में अंग्रेजों के समय पे इनको चीफ कमिश्नर प्रोविंसेस बना दिया गया। तो पहले शुरुआत हुई शेड्यूल्ड डिस्ट्रिक्ट से जो कि 1874 में बनी, बाद में बनी चीफ कमिश्नर्स प्रोविंसेस। ये चीफ कमिश्नर्स प्रोविंसेस आजादी तक रही। आजादी के बाद 1950 में क्लासिफिकेशन आया स्टेट्स का, और स्टेट के क्लासिफिकेशन ने चार प्रकार के स्टेट्स आइडेंटिफाई किए गए, part one state, part B state, part C state और पार्ट डी स्टेट। तो वो जो चीफ कमिश्नर प्रोविंसेस थी अंग्रेजों के राज के अंदर, वो यहाँ पे पार्ट सी और पार्ट डी स्टेटों में बढ़ गई। Part A, part B, part C, part D से कंफ्यूज मत होइए दोस्तों। 1950 में सरकार ने जो भी इलाके थे इंडिया में उनको कुछ ग्रुपिंग्स में डिवाइड कर दिया था, और वो ग्रुपिंग्स कुछ कुछ हद तक वैसी ही थी जैसे अंग्रेजों के समय भी थी। जैसे कि अंग्रेजों के समय पे चीफ कमिश्नर्स जो प्रोविंसेस थी उनको पार्ट सी और पार्ट डी स्टेट में रखा गया।
और बाद में 1956 में इनको दर्जा दिया जाएगा UNION TERRITORIES का। 1956 में सातवां संविधान संशोधन आया था, सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट आया था, और साथ ही साथ स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन आया था, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट। उससे पहले बहुत से कमीशन बने थे स्टेट की रीऑर्गेनाइजेशन पे, फजल अजीम कमीशन, धर कमीशन, वो पहले मैं आपको बता चुका हूं, जेवीवी कमेटी। ओके, तो बेसिकली स्टेट के रीऑर्गेनाइजेशन पे कौन-कौन सी कमेटियां पहले बनी है, ये मैं आपको पहले लक्ष्मीकांत में बहुत शुरुआत में पढ़ा चुका हूं। अगर आप लाइन से लक्ष्मीकांत की वीडियोस देख रहे हैं, क्रोनोलॉजी से देख रहे हैं, तो आपको पता होगा। तो भाई स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया 1956 में, जिसके थ्रू स्टेट्स बनाए गए और उसी के थ्रू आ गया क्या आपका UNION TERRITORIES। ठीक है भाई, अब उस समय पे जो UNION TERRITORIES थी, आज की डेट में वो सारी UNION TERRITORIES नहीं बनी है। बहुत सारी ऐसी UNION TERRITORIES थी जो 1956 में यूनियन टेरिटरी बनाई गई, लेकिन बाद में उन्होंने अपने आप को स्टेट में कन्वर्ट कर लिया। आज की डेट में हिमाचल प्रदेश, चाहे मणिपुर, चाहे त्रिपुरा, चाहे मिजोरम, चाहे गोवा, चाहे अरुणाचल प्रदेश, ये स्टेट है। एक समय पे ये यूनियन टेरिटरी हुआ करते थे, लेकिन इनको आज की डेट में स्टेट बना दिया गया है। लेकिन कुछ ऐसे इनक्लेव्स हैं जो कि आज भी यूनियन टेरिटरी है। अब आपको समझना यह है कि आज की डेट में जो भी यूनियन टेरिटरी बना के रखे गए हैं, आपके दिमाग में लॉजिकल सा क्वेश्चन आएगा कि भाई कुछ UNION TERRITORIES को तो आपने स्टेट्स बना दिया, सारी यूनियन टेरिटरी को आपने स्टेट क्यों नहीं बनाया, सब जगहों को फेडरलिज्म के प्रिंसिपल को क्यों नहीं अप्लाई किया? उसका एक रीजन है दोस्तों। रीजन ये है कि देखिए, यूनियन टेरिटरी बनाने की बहुत सी वजह हैं। पहली वजह यहां पे क्या बताई जा रही है, पॉलिटिकल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव कंसिडरेशन। तो भाई दिल्ली को तो यूनियन टेरिटरी बनाया जाएगा। अभी दिल्ली से हमारे देश की सरकार चलती है, पूरे देश के लिए डिसीजन मेकिंग कहां बैठ के होती है, दिल्ली में बैठ के होती है। तो आप कह सकते हो पॉलिटिकल कंसिडरेशन है। चंडीगढ़ को एडमिनिस्ट्रेटिव कंसिडरेशन से यूनियन टेरिटरी बनाया गया, क्यों? तो भाई पंजाब और हरियाणा जब दो हिस्सों में बटा, मतलब पहले तो पंजाब जो स्टेट था वो पंजाब हरियाणा दो हिस्सों में बट गया। हरियाणा में हरियाणवी और हिंदी बोलने वाले लोग थे, पंजाब में पंजाबी बोलने वाले लोग थे। अब पंजाब भी चंडीगढ़ मांग रहा है, हरियाणा भी चंडीगढ़ मांग रहा है, तो सरकार को समझ में नहीं आया कि चंडीगढ़ किसको दे। तो पंजाब की भी कैपिटल चंडीगढ़, हरियाणा की भी कैपिटल चंडीगढ़, और केंद्र ने बोचा, बोला कि Chandigarh is a union territory. आज की डेट में चंडीगढ़ बहुत एडवांस्ड और बहुत ही साफ सुथरा और बहुत ही जबरदस्त शहर है। क्यों? क्योंकि भैया चंडीगढ़ को डेवलप करने के लिए पंजाब की स्टेट गवर्नमेंट ही पैसा भेजती है, चंडीगढ़ को डेवलप करने के लिए हरियाणा की स्टेट गवर्नमेंट ही पैसा भेजती है, और चूंकि चंडीगढ़ एक यूनियन टेरिटरी है तो दिल्ली भी पैसा खर्च करती है। तो भाई चंडीगढ़ एक ऐसा सेंटर बन के उभरा है जिसको तीन लोग ध्यान रख रहे हैं, केंद्र की सरकार, पंजाब की सरकार, हरियाणा की सरकार। और पंजाब और हरियाणा की सरकार एक समय पे चंडीगढ़ के लिए लड़ रहे थे, तो सरकार ने इसको यूनियन टेरिटरी बना दिया कि चलो ना तुम्हारा ना तुम्हारा, दोनों का और हमारा भी। फिर बात करते हैं कल्चरल डिस्टिंक्टिवनेस। तो पुदुचेरी, दादरा नगर हवेली, दमन एंड दीव, ये वो इलाके हैं जो कि आजादी के बाद हमको सीधे सीधे नहीं मिले, तो पोर्तुगीज से लड़के, फ्रेंच से लड़के हमको उनको बाहर भेजना पड़ा और उसके बाद ये इलाके हमारे पास आए।
तो भाई इनकी कल्चरल डिक्टेटिवनेस है, वहां पे कहीं पे पोर्तुगीज कल्चर है, कहीं पे आपका फ्रेंच कल्चर है, उस कल्चर को सेफगार्ड करना है तो इनका यूनियन टेरिटरी बने रहना सही है। फिर बात करते हैं स्ट्रेटेजी की इंपॉर्टेंस। तो भाई अंडमान और निकोबार आइलैंड्स और लक्षद्वीप, देखिए अंडमान और निकोबार आइलैंड्स और लक्षद्वीप साउथ इंडियन ओशन में, इंडियन ओशन में, सॉरी साउथ गलत बोल गया, इंडियन ओशन में हमारी रीच को बढ़ाते हैं, हमारे प्रेजेंस को बढ़ाते हैं। अगर आप अंडमान और निकोबार आइलैंड्स की लोकेशन देखेंगे ना दोस्तों, तो अगर ये मान लीजिए हमारा इंडियन मेनलैंड है, यहाँ मान लीजिए अंडमान निकोबार आइलैंड्स, तो मलक्का स्ट्रेट के बहुत पास है अंडमान निकोबार आइलैंड्स। तो भाई बहुत ही वाइटल सी लेन्स के पास पड़ता है अंडमान निकोबार आइलैंड्स, और कहीं ना कहीं लक्षद्वीप भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए एक देश के लिए जो सबसे बड़ी दौलत होती है ना, उसके पास कितनी जमीन है इस बात पे डिपेंड करती है। जितनी ज्यादा जमीन होगी उतने ही ज्यादा आपके पास रिसोर्सेज होंगे, उतना ही ज्यादा इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के आपके पास चांसेस होंगे। और कहीं ना कहीं अंडमान निकोबार आइलैंड्स, लक्षद्वीप हमारे लिए स्ट्रेटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, कल की डेट में अगर चाइना मान लीजिए हम पे नुकसान पहुंचाना चाहे तो सबसे पहले पता है क्या अटैक करेगा, वो हो सकता है कि अंडमान निकोबार को अटैक करके कब जाना चाहे। इसीलिए अंडमान और निकोबार आइलैंड्स में किसी भी दूसरी गवर्नमेंट का ना होके केंद्र का कंट्रोल होना ज्यादा जरूरी है। फिर भाई कुछ यूनियन टेरिटरीज बनाई गई हैं for the care of backward and tribal people. तो मिजोरम, मणिपुर, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, ये सब एक समय पे यूनियन टेरिटरीज थी। यूनियन टेरिटरी क्यों? क्योंकि यहाँ पे रहने वाली जो ट्राइब्स हैं उनके स्पेशल डेवलपमेंट का ध्यान रखा जा सके। हालांकि अब ये सारी की सारी यूनियन टेरिटरी स्टेट में कन्वर्ट हो चुकी हैं। 2019 में पहले का जो state of Jammu and Kashmir था उसको दो यूनियन टेरिटरी में तोड़ दिया गया, union territory of Jammu and Kashmir and union territory of Ladakh. आगे बात करते हैं, अगर आप बात करो नामकरण की, तो आज की डेट में जो लक्षद्वीप यूनियन टेरिटरी है ना दोस्तों, लक्षद्वीप यूनियन टेरिटरी 1973 से पहले, 1973 से पहले लक्षद्वीप यूनियन टेरिटरी को बोला जाता था लैकद्वीप, मिनिकॉय एंड अमनदीवी आइलैंड्स। याद रखिएगा, लक्षद्वीप को 1973 से पहले बोला जाता था लैकद्वीप, मिनिकॉय एंड अमनदीवी आइलैंड्स। 1992 अभी के लिए जो दिल्ली यूनियन टेरिटरी, उसको आप बोलते हो national capital territory of Delhi, NCT Delhi. उससे पहले 1992 से पहले उसको क्या बोला जाता था? सिर्फ दिल्ली बोला जाता था। पुडुचेरी की जो यूनियन टेरिटरी है उसको 2006 से पहले पौंडीचेरी बोला जाता था। आज भी बहुत सारे लोग उसको पौंडीचेरी ही बोलते हैं। सबसे पहले यूनियन टेरिटरीज कौन कौन सी बनी? अंडमान निकोबार आइलैंड्स 1956, दिल्ली 1956, लक्षद्वीप 1956, दादरा एंड नागर हवेली 1961 में बनी, दमन एंड दीव उन्नीस सौ बासठ में बनी। अभी के लिए दादरा एंड नागर हवेली और दमन एंड दीव को एक यूनियन टेरिटरी बना दिया गया है। पुदुचेरी उन्नीस सौ बासठ में बनी। 1956 में और भी बहुत सी यूनियन टेरिटरीज बनी थी, हालांकि अब उनको स्टेट में कन्वर्ट कर दिया गया। फिर अगर आगे बात करें दोस्तों, तो फ्रेंच से हमने कौन सी टेरिटरी ली है और पोर्तुगीज से हमने कौन सी टेरिटरी ली है? तो भाई जो यूनियन टेरिटरी ऑफ पुदुचेरी है ना, ये पहले फ्रेंच कंट्रोल में थी, फिर इंडिया ने इसको ले लिया। और ये गोवा का इलाका, अगर आप गोवा कभी घूमने गए हो, बहुत ही पॉपुलर टूरिस्ट डेस्टिनेशन, तो वहां पे पूरा का पूरा पोर्तुगीज कल्चर है। दमन एंड दीव, दादरा नागर हवेली, इन इलाकों में भी पोर्तुगीज का कंट्रोल था, तो इनको हमने किससे लिया है? पोर्तुगीज से लिया।
ठीक है भाई, फिर आगे बात करते हैं। ये जो Jammu and Kashmir reorganisation bill के चलते 5 अगस्त 2019 को जम्मू एंड कश्मीर के अर्स्टवाइल स्टेट को union territory of Jammu and Kashmir और यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख में तोड़ दिया गया। इसकी वजह क्या है, क्यों बनाई गई ये दो टेरिटरीज? सबसे पहला रीजन बनाने का ये है कि जम्मू एंड कश्मीर में जो लद्दाख डिवीजन था ना, ये एक बहुत बड़ा इलाका था और यहाँ पे जो पॉपुलेशन डेंसिटी है वो बहुत कम है, तो स्पार्सली पॉपुलेटेड यानी पर स्क्वायर किलोमीटर में जो नंबर ऑफ पीपल रहते हैं वो बहुत कम है। टेरेन बहुत डिफिकल्ट है, तो यहाँ पे पानी की अवेलेबिलिटी उतनी नहीं है, खेती बाड़ी यहाँ पे इतनी आसानी से नहीं की जाती है, बहुत एक्सट्रीम वेदर्स होते हैं साल के एक मैक्सिमम पोर्शन में, छह महीने तो जबरदस्त ठंडा रहता है, माइनस में ही रहता है टेम्परेचर। तो ये जो लद्दाख डिवीजन था जम्मू एंड कश्मीर का, ये बहुत बड़ा था और as a part of the state ये उतना ग्रो नहीं कर पा रहा था और कहीं ना कहीं बहुत लंबे समय से जो लद्दाख के लोग थे ये यूनियन टेरिटरी का स्टेटस मांग भी रहे थे। तो यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख की डिमांड थी बहुत लंबे समय से। ऑब्वियस सी बात है जम्मू एंड कश्मीर की सरकार इस डिमांड को मानना नहीं चाहेगी, क्योंकि कोई भी सरकार ये नहीं चाहती कि उनके अंदर से इलाका चला जाए। इसीलिए लद्दाख को एक अलग यूनियन टेरिटरी बनाया गया और इसके बाद तो लद्दाख के लोगों के बीच में एक खुशी की लहर है, क्योंकि कहीं ना कहीं वहां के लोग ही ये चाहते थे कि भाई हमको हमारी अलग यूनियन टेरिटरी बना दो। चलिए जम्मू एंड कश्मीर की बात की जाए तो जम्मू एंड कश्मीर में बहुत लंबे समय से पैसिफिस्ट तरीके से सरकार लोगों को समझाने की कोशिश कर रही है। कहीं ना कहीं लोग तो शांति से रहना चाहते हैं, बट पाकिस्तान स्पॉन्सर्ड टेररिज्म के चलते बहुत सारा इन्फिल्ट्रेशन होता है। तो सरकार ने बोला कि भाई ठीक है, हम यूनियन टेरिटरी बना रहे हैं। हालांकि यूनियन टेरिटरी के बाद पाकिस्तान ने अपनी एक्टिविटीज और इन्फिल्ट्रेशन और बढ़ा दिया है। तो कहीं ना कहीं क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म को देखते हुए इस जम्मू एंड कश्मीर को देश का हिस्सा बनाया जा सके, देश के साथ और इंटीग्रेट किया जा सके, वहां पे लोगों को और अपॉर्चुनिटीज दी जा सके, इसलिए जम्मू एंड कश्मीर के स्पेशल स्टेटस को खत्म करके उसको यूनियन टेरिटरी में बना दिया गया। तो ये दो वजह हैं कि भाई क्यों Jammu and Kashmir union state को दो यूनियन टेरिटरीज में तोड़ दिया गया। अब बात करते हैं कि यूनियन टेरिटरीज का एडमिनिस्ट्रेशन कैसे होता है। आर्टिकल 239 टू 241 in part 8 of the constitution ये बात करता है यूनियन टेरिटरीज की। अब वैसे तो यूनियन टेरिटरी को एक ही कैटेगरी में रखा गया है, लेकिन यूनियन टेरिटरीज का एडमिनिस्ट्रेशन एक तरीके से नहीं होता है। There is no uniformity in the administrative system of union territories. Her union territory को एडमिनिस्टर कौन करेगा? प्रेसिडेंट। लेकिन president day to day functions तो ना देखेगा, तो डे टू डे फंक्शंस को देखने के लिए प्रेसिडेंट ने अपने अंदर एक आदमी अपॉइंट कर रखा है जिसको बोला जाता है administrator of the union territory. तो प्रेसिडेंट के बिहाफ पे जो बंदा उस पर्टिकुलर यूनियन टेरिटरी में रह के उस यूनियन टेरिटरी को एडमिनिस्टर करेगा उसको एडमिनिस्ट्रेटर बोलेंगे। ये जो एडमिनिस्ट्रेटर है ये एजेंट होता है प्रेसिडेंट का, लेकिन याद रखिएगा he is not like the head of the state like a governor. अब सोचिए, अगर आप यूनियन टेरिटरी के एडमिनिस्ट्रेटर को गवर्नर के साथ कंपेयर कर रहे हो तो मैं आप को दो तीन चीजें बताना चाहता हूं।
गवर्नर को सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि this is an independent constitutional office and not an employment under the state government, under the central government. मतलब कि जब मैंने आपको गवर्नर पढ़ाया था तो वहां पे इनफॉर्मली ये बात की गई थी कि जो गवर्नर होता है ना वो स्टेट में सेंटर के एजेंट की तरह काम करता है। कहीं ना कहीं ये बात सही है, क्योंकि गवर्नर का अपॉइंटमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट करती है और जो पुराने ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, जो जजेस होते हैं, उनके लिए प्लम पोस्टिंग होती है गवर्नर की। तो गवर्नर एक इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस है और उसको न्यूट्रल पर्सपेक्टिव में काम करना है, सेंट्रल गवर्नमेंट के जोर में काम नहीं करना है, ऐसा बोला सुप्रीम कोर्ट ने। बट कहीं ना कहीं गवर्नर मानता सेंटर की बात है। लेकिन अगर आप गवर्नर को एडमिनिस्ट्रेटर से कंपेयर करो यूनियन टेरिटरी के, तो administrator of a union territory is not an independent constitutional office, और administrator of a union territory को वो बात माननी ही पड़ेगी जो उसको प्रेसिडेंट बोलेगा। और प्रेसिडेंट क्या बोलेगा, जो कि council of ministers headed by prime minister बोल रहे हैं। तो भैया यूनियन टेरिटरी को चलाता है प्रेसिडेंट, किसके थ्रू चलाता है? Administrator appointed by him. इस एडमिनिस्ट्रेटर को आप किसी भी नाम से बुला सकते हो, तो इसको आप चीफ कमिश्नर बुला सकते हो, इसको आप एडमिनिस्ट्रेटर बुला सकते हो, इसको आप लेफ्टिनेंट गवर्नर भी बुला सकते हो। अगर यूनियन टेरिटरी के लिए नियम कानून बनाने की बात की जाए तो तीन list, union list, state list, concurrent list. Parliament union territory के लिए तीनों लिस्ट के किसी भी सब्जेक्ट के ऊपर लॉ बना सकती है। यानी कि अगर आप बात करो स्टेट गवर्नमेंट की, तो स्टेट गवर्नमेंट स्टेट लिस्ट के ऊपर नाम नियम कानून बना सकती, कॉन्करेंट लिस्ट के ऊपर नियम कानून बना सकती है। यहां पे अगर यूनियन टेरिटरी में जहां पे कोई इलेक्टेड लेजिस्लेचर नहीं है, अभी इलेक्टेड लेजिस्लेचर जहां जहां पे है, जैसे कि फॉर एग्जांपल पुडुचेरी में इलेक्टेड लेजिस्लेचर है, दिल्ली में इलेक्टेड लेजिस्लेचर है, और जम्मू एंड कश्मीर जो कि नई यूनियन टेरिटरी बनी है वहां पे भी एक इलेक्टेड लेजिस्लेचर होगा। तो पुदुचेरी, दिल्ली, जम्मू एंड कश्मीर जहां पे उनके अपने लेजिस्लेचर होंगे, उन लेजिस्लेचर्स के पास ये ताकत होगी कि वो स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट के ऊपर नियम कानून बना सकें, सब्जेक्ट टू सम एक्सेप्शंस। वो एक्सेप्शंस क्या है मैं थोड़ी देर में आपको बताता हूं। लेकिन वो यूनियन टेरिटरीज जहां पे कोई लेजिस्लेचर नहीं है वहां पे तो स्टेट लिस्ट के सारे लॉ कौन बनाएगा? पार्लियामेंट बनाएगा। जहां पे लेजिस्लेचर है, जैसे कि पुडुचेरी, दिल्ली, जम्मू कश्मीर, यहां पे इनका अपना लेजिस्लेचर है, तब भी इसके स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट के ऊपर नियम कानून बना सकता है पार्लियामेंट। ठीक है भाई। फिर आगे क्या बोला? President can make regulation for the peace, progress and good government for the Andaman Nicobar, Lakshadweep, Dadra Nagar Haveli, Daman and Diu and Ladakh. मतलब इन सब चीजों के लिए, इन सब जगहों के लिए प्रेसिडेंट अपना एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट करेगा और एडमिनिस्ट्रेटर अपना काम करेगा। तो आप में के लोगों दिमाग में बहुत लोगों के लिए ये बात होगी कि फिर भाई डेमोक्रेसी का क्या मतलब है। आप ये बोलोगे कि जब स्टेट गवर्नमेंट नहीं चुनी गई तो कोई फेडरलिज्म है ही नहीं, फिर तो सेंट्रल गवर्नमेंट अपने हिसाब से कुछ भी करेगी। ऐसा नहीं होता दोस्तों। भले ही स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं है वहां पे, लेकिन एमपी के तो चुनाव होते हैं ना, लोकसभा का में तो रिप्रेजेंटेशन है ना, तो अंडमान और निकोबार से एक कैंडिडेट चुन के लोकसभा में तो जाके बैठता है ना, तो डेमोक्रेसी है वहां पे, बस फेडरल सिस्टम नहीं, मतलब वो अपनी लोकल गवर्नमेंट नहीं चुन रहे, बस इतना ही फर्क है। ठीक है भाई।
अब देखा जाए कि भाई अलग अलग जगह पे डेजिग्नेशन क्या है, तो अभी के लिए दिल्ली में जो बंदा बैठता है उसको क्या बोलते हैं, मतलब दिल्ली में जो एडमिनिस्ट्रेटर बैठता है ऑन बिहाफ ऑफ प्रेसिडेंट उसको क्या बोलते हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर बोलते हैं। पुडुचेरी में भी लेफ्टिनेंट गवर्नर, अंडमान एंड निकोबार में भी lieutenant governor, Jammu and Kashmir, Ladakh, इन जगहों पे लेफ्टिनेंट गवर्नर। तो किरण बेदी जी क्या है, लेफ्टिनेंट गवर्नर। फिर अगर आप बात करो चंडीगढ़ की, दादरा नागर हवेली दमन एंड दीव की, दादरा नागर हवेली दमन एंड दीव एक ही यूनियन टेरिटरी है वो लक्षद्वीप की, तो यहाँ पे क्या बोला जाता है, उसको एडमिनिस्ट्रेटर ही बोला जाता है। और एक बात, पास के किसी स्टेट के गवर्नर को यूनियन टेरिटरी के एडमिनिस्ट्रेटर का भी चार्ज दिया जा सकता है, और जब वो गवर्नर यूनियन टेरिटरी के एडमिनिस्ट्रेटर के चार्ज की प्रकार के बिहाफ पे, मतलब कि मान लीजिए कि भाई मद्रास, अभी मद्रास के गवर्नर को पुदुचेरी के यूनियन, मद्रास सॉरी तमिलनाडु बोलना चाहिए, मद्रास पहले वाला नाम है, तो तमिलनाडु के गवर्नर को मान लीजिए यूनियन टेरिटरी ऑफ पुदुचेरी का एडमिनिस्ट्रेटर बना दिया गया, तो जब वो यूनियन टेरिटरी ऑफ पुदुचेरी के एडमिनिस्ट्रेटर की तरह डिसीजन लेगा ना, तो तमिलनाडु की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का कोई जोर नहीं चलेगा गवर्नर के। तमिलनाडु की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की बात तभी माननी है तमिलनाडु गवर्नर को जब वो तमिलनाडु से रिलेटेड किसी नियम कानून पर साइन कर रहा है। लेकिन जब वो पास की यूनियन टेरिटरी ऑफ पुडुचेरी जिसका उसको एडमिनिस्ट्रेटर बनाया गया है उसके एडमिनिस्ट्रेटर की तरह काम करेगा, तो वो तमिलनाडु की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को आंसरेबल नहीं होगा। ठीक है भाई। उसके बाद अगर बात की जाए तो यूनियन टेरिटरी ऑफ पुदुचेरी में अपना खुद का एक लेजिस्लेचर है, 1963 में बनाया गया था। दिल्ली में उन्नीस सौ बानवे में अपना खुद का लेजिस्लेचर बनाया गया, और जम्मू एंड कश्मीर जो कि 2019 में बनाया है वहां पे भी अपना खुद का लेजिस्लेचर बनाया जाएगा। इसमें मेंबर्स कितने हैं, तो भैया यूनियन टेरिटरी ऑफ पुदुचेरी की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में 30 मेंबर्स, दिल्ली वाले में 70 मेंबर्स और जम्मू एंड कश्मीर वाले में कहा जा रहा है कि 83 मेंबर्स होंगे। तो ये तो हो गया भैया नंबर ऑफ मेंबर्स। इनमें काउंसिल ऑफ मिनिस्टर भी होगी हेडेड बाय चीफ मिनिस्टर। ठीक है भाई। तो ये पॉपुलर इंस्टीट्यूशंस केवल तीन यूनियन टेरिटरीज में, Jammu and Kashmir union territory, Delhi union territory, Puducherry union territory. इसके बावजूद भी पार्लियामेंट किसी भी लिस्ट पे, यानी union list, state list, concurrent list, तीनों लिस्ट के ऊपर नियम कानून बना सकते हैं, इरिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि वहां पे लेजिस्लेटिव असेंबली है या नहीं है यूनियन टेरिटरी के केस में। ठीक है भैया, ये सब बातें यहाँ पे कही जा रही हैं। उसके बाद एक और बात है, अभी मान लीजिए कि दिल्ली की यूनियन टेरिटरी किसी एक स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट पे नियम कानून बनाती है, तो क्या बना सकती है? दिल्ली का स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली, तो दिल्ली यूनियन टेरिटरी में जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली बनाई गई, जिसके प्रेजेंटली अभी चीफ मिनिस्टर केजरीवाल जी, अगर वो कोई नियम कानून बनाना चाहें एक ऐसे सब्जेक्ट के ऊपर जो स्टेट लिस्ट में, तो क्या वो बना सकते हैं? बिल्कुल बना सकते हैं, लेकिन वो तीन चीजों के ऊपर नियम कानून नहीं बना सकते, पब्लिक ऑर्डर, पुलिस और लैंड। तो दिल्ली की लेजिस्लेटिव असेंबली स्टेट लिस्ट के किसी भी मैटर के ऊपर नियम कानून बना सकती है, बस पब्लिक ऑर्डर, पुलिस और लैंड के ऊपर नियम कानून नहीं बना सकती। अभी पुलिस पे क्या ही नियम कानून बनाने की वो दी जाएगी। दोस्तों मान लीजिए अभी दिल्ली में सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट चल रहा है, नई पार्लियामेंट बिल्डिंग चल रही है, अभी दिल्ली के लैंड का चार्ज अगर दिल्ली के स्टेट लेजिस्लेचर को दे दिया जाएगा तो दिल्ली का स्टेट लेजिस्लेचर सेंट्रल गवर्नमेंट बोल देगा तुम निकलो, सेंट्रल गवर्नमेंट बोलेगी मजाक चल रहा है क्या भाई, हम पूरा देश चला रहे हैं, तुम हमें ही लैंड इस्तेमाल करने से मना कर रहे हो। तो भाई लैंड, पुलिस और पब्लिक ऑर्डर, ये तीन सेंसिटिव चीजें दिल्ली की स्टेट लेजिस्लेचर के पास नहीं है, इसमें सेंटर ही बोलेगा। उसी तरीके से भाई पुदुचेरी की state legislative assembly state list और कॉन्करेंट लिस्ट, दिल्ली की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली भी स्टेट लिस्ट और concurrent list except public order, police and land. Union territory of Puducherry की भी लेजिस्लेटिव असेंबली स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट के ऊपर नियम कानून बना सकती है, किसी भी तरीके का एक्सेप्शन नहीं है। और जम्मू एंड कश्मीर की भी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली किसी की, किसी भी स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट के सब्जेक्ट के ऊपर नियम कानून बना सकती है, बस दो एक्सेप्शन है, पब्लिक ऑर्डर और पुलिस। तो जम्मू एंड कश्मीर की state legislative assembly public order and police को छोड़ के हर स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट के सब्जेक्ट पर नियम कानून बना सकती है। दिल्ली की state legislative assembly public order, police और लैंड को छोड़ के हर स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट के सब्जेक्ट के ऊपर नियम कानून बना सकती है। और पुदुचेरी की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली सारे स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट के सब्जेक्ट्स के ऊपर नियम कानून बना सकती है। ठीक है भाई, तो ये सब यहां पे बातें बोली गई हैं। उसके बाद प्रेसिडेंट मान लीजिए अगर किसी यूनियन टेरिटरी के रिस्पेक्ट में कोई रेगुलेशन इशू करता है तो वो रेगुलेशंस का उतना ही जोर होगा जितना इन एक्ट ऑफ पार्लियामेंट का जोर है। समझ गए? मतलब कि पार्लियामेंट समय समय पे नियम कानून बना के पूरे देश में लागू करता है, तो यूनियन टेरिटरीज के एडमिनिस्ट्रेशन के रिस्पेक्ट में किसकी चलती है? तो भाई प्रेसिडेंट की चलती है, ये बात हमेशा याद रखिएगा। अगर पुदुचेरी की बात की जाए तो पुदुचेरी में भी प्रेसिडेंट रेगुलेशन के थ्रू लेजिस्लेट कर सकता है। कहने का मतलब यह है कि देखिए वैसे तो पुदुचेरी, अब आप नॉर्मल फंक्शनिंग में समझिए, पुदुचेरी के स्टेट लिस्ट के ऊपर नियम कानून बनाने की ताकत किसके पास है? या तो पुदुचेरी की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के पास है या पार्लियामेंट के पास है। अभी मान लीजिए पार्लियामेंट सेशन में नहीं है और पुदुचेरी की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली डिसॉल्व हो रखी है और पार्लियामेंट का सेशन अभी नहीं चल रहा है, तो ऐसे केसेस में प्रेसिडेंट रेगुलेशन बना के पुदुचेरी के लिए नियम कानून ला सकता है। तो अगर पुदुचेरी की जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है वो सस्पेंडेड है या डिसॉल्व है और पार्लियामेंट अभी मिल नहीं रही है और कोई जरूरी नियम कानून लाना जरूरी है, तो भाई प्रेसिडेंट रेगुलेशन बना के नियम कानून ला सकता है। नॉर्मल कोर्स में पुदुचेरी हो चाहे दिल्ली हो चाहे जम्मू एंड कश्मीर हो, उनके स्टेट लिस्ट के ऊपर पार्लियामेंट कभी भी नियम कानून बना सकता है अपने सेशन के दौरान। फिर अगर बात की जाए किसका ज्यूरिसडिक्शन कहां कहां पे है, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। जैसे कि for example Dadra and Nagar Haveli, Daman and Diu, ये एक यूनियन टेरिटरी है, इसका ज्यूरिसडिक्शन किसके पास है? बॉम्बे हाई कोर्ट के पास है। फिर अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स किसके अंदर आते हैं? कलकत्ता हाई कोर्ट के अंदर आते हैं। चंडीगढ़ किसके अंदर आता है? पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट के अंदर आता है। लक्षद्वीप किसके अंदर आता है? केरला हाई कोर्ट के अंदर आता है। पुदुचेरी किसके अंदर आता है? मद्रास हाई कोर्ट के अंदर आता है। जम्मू एंड कश्मीर किसके अंदर आएगा? तो यूनियन, ये जम्मू एंड कश्मीर हाई कोर्ट के अंदर आएगा, union territory of Jammu and Kashmir और यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख। तो union territory of Jammu and Kashmir और यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख के लिए एक हाई कोर्ट जो कि होगा Jammu and Kashmir high court.
एक्वायर्ड टेरिटरीज की बात की जाए तो कल की डेट में मान लीजिए कोई टेरिटरी है जो कि इंडिया का हिस्सा बनना चाहे तो उसको एक्वायर्ड टेरिटरी बोला जाएगा। एक्वायर्ड टेरिटरी के लिए अलग से हमारे संविधान में कोई प्रोविजंस नहीं है। एक्वायर्ड टेरिटरी को उन्हीं प्रोविजन से एडमिनिस्टर किया जाएगा जिस प्रोविजन से यूनियन टेरिटरी को एडमिनिस्टर किया जाता है। तो ये था डिटेल्ड कवरेज दोस्तों। अगले वीडियो में हम लोग इस यूनियन टेरिटरी वाले टॉपिक को पूरी तरीके से खत्म कर देंगे। Thank you for watching, thank you for your patience, have a great day.